हलो एब्रीवन वेल्कम टू माई चानल आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और हेली डाल की रेसिपी जिसके लिए मैंने एक कप अरहर की डाल ली है और इसको धो के वास्ट करके रखा हुआ है इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून लैसन पेस्ट इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून हल्दी फ्रेंसिस में लैसन का जो टेस्ट है वह बहुत अच्छा आता है बहुत खाने में लाल बहुत यम्मी लगता है आप एक बड़ लैसन डाल के बना के देखिए अब हम इसक?' घूकर को बं करेंगे और तीन सीटी होने तक गलाएंगे इसको जब तक दाल हमारा सीटी लग रहा है फ्रेंस हमने कढाई में OIL रखके दो मेडियम साइज के प्यास को Golden Brown होने तक पकाना है इसको Golden Brown करना है और इसमें हम डालेंगे दो हरी मिर्च इसको हम गुल्डन ब्राउन होने देंगे प्याज हमारा गुल्डन ब्राउन होने वाला है बस दो मिनट इसको और गुल्डन ब्राउन करेंगे प्याज हमारा गुल्डन ब्राउन हो चुका है फ्रेंज अब हम इसमें एड़ करेंगे एक छोटे साइस का टमाटर और इसको दो मिनाट के सॉफट होने देंगे इधार हमारा दाल भी टीन सीरी लग चुका है डाल हमारा ऑने गल चुका है और दाल हमें इतना हुना है इससे जादा यह से कम नहीं गलाना है कम गलाने पे यह कच्च रह जाएगा ज्यादा एक दम बारी महीन हो जाएगा इस त्रहसा गला भी रहे ख़डा रहे इसका बहुत अच्छा लगता है फ्लेवर खाने में फ्रेंस बहुत टेस्टी दार यह मंता है एक बार आप ट्राइब को सौफ्ट हो चूके हूं अब हम इसमें आइट करेंगे हमारे जो गरह दाल है वह कृते हो त्रहसा जाएट और ऋमूइस में ओम आइट कर दिया था तरहें के नमक नहीं किया है यह तुक्शिक परफेक्ट नमक का आएगा गा कम या जाद अपने हिसाब से कर सकते हैं अब हम इसको दो मिनिट और धक के पकाएंगे दो मिनिट हो गए फ्रेंज देखो दाल हमारा बिल्कुल रेडी है पक के यह दो कितना अच्छा कलर आया है और इसको रोटी सिर्फ साधी रोटी के साथ इसको इंजॉय करिए यह बहुत लेकिन यह रखेंगे तो और भी टेस्ट इसका बढ़ेगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक्यू फ्रेंज